C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है नवी कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाथे पुस्तक गुलजारे उर्दू भाग एक पेश है नवी जमात के लिए उर्दू की मौविन दर्शी किताब गुलजारे उर्दू अब प्रस्तो थे गुल्जारे उर्दू भाग एक का अठार्मा पाठ उत्तर प्रदेश था लेकिन जानिसार अख्तर की पैदाईश 1914 में गौालियर में हुई उनके वालिद मुस्तर खैराबादी और ताया बिस्मिल खैराबादी दोनों शायर थे जानिसार अख्तर ने दस्वी जमाद तक तालीम गौालियर के विक्टोरिया कॉलिजेट हाई स्कूल में हासिल की अलीगर से बीए किया 18 अगस्त 1976 को मुंबई में दिल का दौरा पढ़ने से उनका इंतिकाल हो गया जानिसार अख्तर का शुमार अर्दू के एहम तरकी पसंद शायरों में होता है उन्होंने नजमें, घजलें और रुबाईयां कहीं हैं उनकी नजमें बहुत पुर अस्र हैं वतनी, कौमी और सियासी नजमों में उनके जजबात और लहजे की लताफत का एहसास होता है सलासल, तारी गिरेबा, नजरे बुता, जावेदा, घर आंगन, खा के दिल और पिछले पहर उनके शेरी मजमुएं हैं उन्होंने बहुत सी फिल्मों के गीत भी लिखे सफा चवण, नजम गो शायर, जानिसार अखतर की नजम, इतिहाद अपेश है शायर, जानिसार अखतर की नजम, इतिहाद ये देश के हिंदू और मुस्लिम तहजीबों का शीराजा है ये देज के हिंदू और मुस्लिम तह्जीबों का शीराजा है सदियों पुरानी बात है ये पर आज भी कितनी ताजा है तारीख है इसकी एक अमल तहलीलों का तरकीबों का संबंध वो दो आदर्शों का संजोग वो दो तह्जीबों का वो एक तडब वो एक लगन कुछ खोने की कुछ पाने की वो एक तलब दो रूहों के एक कालिब में ढल जाने की यू एक तजली जाग उठी नजरों में हकीकत वालों की जिस तरहा हदें मिल जाती हों दो सम्त से दो उजियालों की आवाज ए हक जब लहरा कर भक्ती का तराना बनता है ये रब्त बहम ये जजब दरूं खुद एक जमाना बनता है चिष्टी का उदुब का हर नारा यक रंगी में ढ़ल जाता है हर दिल पे कबीर और तुलसी के दोहूं का फसू चल जाता है ये फिक्र की दौलत रूहानी वहदत की लगन बन जाती है नानक का कबित बन जाती है मीरा का भजन बन जाती है दिल दिल से जो हम आहंग हुए अतवार मिले अंदास मिले एक और जबा तामीर हुई अलफास से जब अलफास मिले ये फिक्रो अदब की रानाई, दुनिया अदब की जान बनी, ये मीर का फन, चगबस्त की ले, गालिब का अमर दीवान बनी तहजीब की इस यक जहती को उर्दू की शहादत काफी है, कुछ और निशां भी मिलते हैं, थोड़ी सी बसीरत काफी है ठुमरी की रसीली तानों से नगमों की घटाएं आती हैं, छिड़ता है सितार अभी जो कहीं, खुसरू की सदाएं आती हैं, जहनों की घुटन मिट जाएगी, इनसां का तफक्र जागेगा, कल एक मुकमल वहदत का बेबाग तसवर जागेगा, तामीर नई वहदत होगी मानवता की बुनियादों पर, एए अर्ज वतन, विश्वास तो कर, एक बार हमारे वादों पर, इस वहदत, इस यक जहती की तामीर का दिन हम लाएंगे, इस वहदत, इस यक जहती की तामीर का दिन हम लाएंगे, सदियों के सुनहरे खवाबों की ताबीर का दिन हम लाएंगे, सदियों के सुनहरे खवाबों की ताबीर का दिन हम लाएंगे, जानिसार अख्तर, मश्क, सवालों के जवाब लिखिए, सवाल नमबर एक, इस नजम में शायर किस देश की बात कर रहा है, सवाल नमबर दो, शायर ने हिंदू और मुस्लिम तहजीबों में क्या-क्या बातें यकसा बताई है, सवाल नमबर तीन, तहजीब की यक जहती किसे कहा गया है, सवाल नमबर चार शाहर ने नजम के आखिर में किस अजम का इजहार किया है? इसी के साथ ये सबक खत्म हुआ गुल्जार अर्दू भाग एक का अटार्मा पार्ट यहां से माप्त हुआ इसके बाद पार्ट उन्नीस आता है प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T.